Hello everyone, I welcome in visionlok. आज हम स्टार्ट करेंगे different school of philosophy in Indian history. तो यहाँ पर देखेंगे कि इंडिया में जो जो फिलोसफी यूज हुए हैं, जो जो डिफरेंट फिलोसफिकल स्कूल यूज हुए हैं, उनका हम देखेंगे आज। तो हमारे पास आता है इंडियन फिलोसफिकल स्कूल। तो इंडिया में हम देखेंगे अलग अलग टाइप के फिलोसफिकल स्कूल दिखाई देते हैं, ठीक है। उनका कंसेप्ट क्या है? अब उनका कंसेप्ट आता है कि थॉट, ठीक है, फिलोसफी कंटेंट थॉट मतलब उनका सोच। अब अलग अलग जो दर्शन है, यहाँ पर हमने बात करी दर्शन जो फिलोसफी है, ठीक है, तो दर्शन शास्त्र के अकॉर्डिंग या सबके दर्शन के अलग अलग स्कूल या अलग शाखाएं आती हैं, उनके अकॉर्डिंग हम देखेंगे तो उनका जो कंसेप्ट रहा है थॉट अबाउट सोसाइटी, सोसाइटी के बारे में वो क्या सोचते हैं, तब उनके उनके ऊपर हमारे अलग अलग स्कूल हैं, अलग अलग स्कूल में हमने डिवाइड किया है। तो सोसाइटी के अकॉर्डिंग मतलब क्या सोशल ऑर्डर है, सोशल ऑर्डर के बारे में क्या सोचते हैं। जैसे हमारे आते हैं मिस्ट्री ऑफ लाइफ, कि जीवन क्या है, डेथ, इंसान की डेथ क्यों होती है, क्या क्या रीजन हो सकते हैं, रिबॉर्न होता है, ठीक है, दुख सुख, other type of social order, इसके अंदर वर्ण सिस्टम, ऊंच नीच, गरीब अमीर, सुख दुख, सब कुछ इसके अंदर आ जाता है। उनके ऊपर कंप्लीट एक thought process is called philosophical school, या जो जो वो अपनी आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग डिवाइड हुए हैं। तो उनमें हम देखते हैं कि फाइनल यहाँ पर जो चीज़ आती है that is a goal of life. Goal of life मतलब लाइफ का गोल क्या है। अब लाइफ का गोल अलग-अलग बोला गया है, सबके दर्शन शास्त्र के अकॉर्डिंग, फिलोसफिकल थॉट के अकॉर्डिंग सबका दर्शन शास्त्र अलग कहता है कि क्या हो सकता है गोल। तो गोल ऑफ लाइफ जनरली जो गोल ऑफ लाइफ बताए गए हैं that is called dharma. Dharma is the goal of life. अगला हमारा आता है अर्थ, that is पुरुषार्थ, सारे पुरुषार्थ हैं हमारे। एक आता है हमारा काम और एक आता है मोक्ष। तो होल ऑफ द लाइफ के जो कंसेप्ट बताए गए हैं that is goal of the life. तो ही हमारे आते हैं धर्म। धर्म बिलोंग होता है धर्मशास्त्र, धर्मशास्त्र के। धर्मशास्त्र क्या बताता है, किस चीज़ को बताता है उसके ऊपर। अर्थ मतलब अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र इसका एक फेमस ग्रंथ आता है। काम आता है हमारा कामशास्त्र, जिसे हम कामसूत्र भी बोलते हैं, कामशास्त्र आता है हमारा। अगला हम मोक्ष, मोक्ष के अंदर आते हैं हमारे अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप के दर्शन, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अलग फिलोसफी, कि किस फिलोसफी के अकॉर्डिंग क्या मोक्ष है, ठीक है, तो उसको हम देखेंगे यहाँ पर हम। तो हमारे यहाँ जो <laughs> डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्कूल बने, जो फिलोसफिकल स्कूल, जिसे हम बोलेंगे इंडियन फिलोसफिकल स्कूल।
Indian philosophical school. और ये जो हमारे इंडियन फिलोसफिकल स्कूल हैं ये दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, दो शाखाओं में डिवाइड होते हैं। पहली से शाखा जाती है ऑर्थोडॉक्स, ऑर्थोडॉक्स, और दूसरी शाखा हमारी जाती है that is a heterodox, heterodox. तो ऑर्थोडॉक्स स्कूल और हेटेरोडॉक्स स्कूल, तो दो टाइप के इस, हम इसमें पढ़ेंगे। इसे बोलते हैं हम रूढ़िवादी, रूढ़िवादी। और ये हमारा आता है विधर्मी, विधर्मी भी बोल सकते हैं इसको, और इसके अलावा नास्तिक बोल सकते हैं। इसमें, इसमें जो हेटेरोडॉक्स में अलग अलग टाइप के स्कूल आते हैं, ठीक है। तो जैसे हम इसमें देखेंगे, इसमें हमारा मेन जो इम्पोर्टेंट पार्ट है दैट इज साद दर्शन, साद दर्शन। और इसके अंदर आते हैं हमारे बुद्ध, जैन, आजीविका, या इसके अलावा हम बात करते हैं चारवाक स्कूल। तो अलग अलग टाइप के इसमें हम स्कूल देखेंगे कि जो हमारे इसमें आते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ऑर्थोडॉक्स स्कूल, ठीक है। ऑर्थोडॉक्स स्कूल के अंदर दिखाया गया है सुप्रीमेसी ऑफ वेद, यहाँ पर वेदा सुप्रीमेसी दिखाई देगी, वेद की सुप्रीमेसी यहाँ पर दिखाई देगी ऑर्थोडॉक्स में। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अपने अलग अलग टाइप की फिलॉसफी। तो अलग अलग टाइप की फिलॉसफी जिनके प्रोपाउंडर आए और उनकी जो डॉक्ट्रिन थी, जैसे शंकराचार्य, इनका आता है अद्वैतवाद, ठीक है, अद्वैतवाद इनका आता है। रामानुजम, इसका इनका आता है विशिष्ट अद्वैतवाद। महा माधवाचार्य, इनका आता है द्वैतवाद। वल्लभाचार्य शुद्ध अद्वैतवाद। निम्बार्काचार्य, ये विशिष्ट अद्वैतवाद, ये इनके शिष्य थे निम्बार्काचार्य। अगला भास्कराचार्य भेद युद्ववाद। चैतन्य का आता है चैतन्य भेदवाद। इस टाइप से हमारे अलग अलग टाइप के जो स्कूल आते हैं, अलग अलग टाइप की जो फिलॉसफी आती है, उनमें हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना साद दर्शन, दैट इज ए. यहाँ पर साद दर्शन के अंदर छह टाइप की हमें फिलॉसफी दिखाई देंगी। सबसे पहली फिलॉसफी आती है that is Samkhya school. Samkhya का मतलब आता है काउंट, मतलब गिनना, काउंट करना, दैट इज कॉल्ड सांख्य। तो सांख्य जो आता है हमारा, इसे बोला गया है अद्वैतवाद। तो कपिल मुनि बताए जाते हैं, Kapil Muni was the founder of this school. अब इन्होंने एक सांख्य सांख्य सूत्र लिखा था। सांख्य मतलब होता है काउंट करना, सांख्य का मतलब होता है काउंट करना, ठीक है। तो इसमें हम देखें जो सांख्य स्कूल आता है हमारा, ये सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट स्कूल है, ये हमारा ओल्डेस्ट स्कूल आता है, सबसे ज़्यादा oldest school of thought process या ओल्डेस्ट फिलोसफिकल स्कूल आता है इंडिया में। तो इसमें हम देखते हैं यहाँ पर हमारे दो व्यू दिखाई देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारे दो व्यू दिखाई देंगे तो दोनों व्यू के अंदर देखते हैं क्या क्या होगा। और तो पहले देखते हैं कि ये स्कूल बिलीव करता है डुअलिज्म या द्वैतवाद के ऊपर। अब द्वैतवाद क्या है, मतलब क्या है द्वैत द्वैतवाद? तो दो द्वैतवाद के अंदर आती हैं दो चीज़ें हमारी, एक तो सोल जिसे बोला गया पुरुष, और मैटर प्रकृति। सोल मतलब पुरुष और प्रकृति, पुरुष और प्रकृति के मिलने से, ठीक है, दो एक सेपरेट एंटिटी, इनके मिलने से क्या है, एक complete whole of the society दिखाई देगी। और ये कंसेप्ट बेस करता है ऑल रियल नॉलेज, जो एक्चुअल में नॉलेज है, जो ज्ञान है, ठीक है, रियल ज्ञान के बारे में बात करता है। तो this knowledge can acquired through तीन मेन कंसेप्ट आते हैं इस नॉलेज के एक्वायर्ड करने के। पहला आता है हमारा परसेप्शन, किसी को प्रत्यक्ष परसेप्ट करना। अगला आता है अनुमान, इन्फ्रेंस। अगला आता है शब्द, हियरिंग। तो इन तीन हमारे इसके कंसेप्ट आते हैं जिनके थ्रू हम जो है जो ऑल नॉलेज है या रियल नॉलेज है उसको हम एक्वायर कर सकते हैं, उसको हम मतलब फाउंड कर सकते हैं। अगला हम देखते हैं इसके अंदर तीन प्रकृति के तीन गुण बताए गए हैं। प्रकृति के तीन गुण बताए गए हैं। इन गुणों में जो हमारे तीन गुण आते हैं, सबसे पहला आता है सात्व गुण, सात्व गुण। अगला आता है हमारा राजस गुण, रजस, रजस गुण। और थर्ड आता है हमारा तमस, तमस गुण। तो तीन टाइप के प्रकृति के तीन गुण बताए गए हैं, सात्व, रजस और तमस गुण। ये चीज़ श्री मद गीता में भी ये चीज़ मेंशन की गई है कि किस किस टाइप से इसके जो अर्जुन को वो बताते हैं इस चीज़ के बारे में, तो बताते हैं कि जो ह्यूमन है, इंसान है, इंसान में जो ये प्रकृति के तीन गुण पाए जाते हैं। अब तीन में किसी में सात्व ज़्यादा होता है, रजस ज़्यादा होता है, सात्व कम होगा, रजस ज़्यादा होगा, इस टाइप से चीज़ें करते हैं। उन्हीं के ऊपर इंसान की आदत, उन्हीं के ऊपर इंसान का थॉट प्रोसेस डिपेंड करता है। अब यहाँ पर देखते हैं ये जो सांख्य स्कूल आया, तो सांख्य स्कूल की जो फिलॉसफी है, ठीक है, वो दो टाइप से देखेंगे हम। पहले पहले देखेंगे जो हमारी ओल्ड फिलॉसफी आती है, तो इसका हम सांख्य स्कूल का सांख्य, तो सांख्य स्कूल दो टाइप में डिवाइड हुआ है ये, एक तो ओल्ड शाखा इसकी आती है और एक न्यू शाखा आती है। तो ओल्ड शाखा के अंदर जो कंसेप्ट लिया गया है, ओल्ड शाखा के अप्रोक्सीमेट टाइम लिया गया है फर्स्ट सेंचुरी के आसपास, फर्स्ट सेंचुरी बीसी। और जो न्यू शाखा है, न्यू शाखा का टाइम पीरियड आता है हमारा फोर्थ सेंचुरी एडी, ये इसका टाइम पीरियड आता है। तो यहाँ पर जो बात करते हैं हम कि पहली जो शाखा आती है ये साइंटिफिक बोली जाती है, मतलब ये जो ओल्ड शाखा है दैट इज कॉल्ड साइंटिफिक शाखा, साइंटिफिक, और ये जो हमारी आती है स्पिरिचुअल है, स्पिरिचुअल फिलॉसफी के बारे में बात करती है ये। तो इसमें हम देखेंगे सांख्य शाखा की जो ओल्ड शाखा है, ओल्ड जो ब्रांच है, वो यूनिवर्स के क्रिएशन के लिए किसी डिवाइन एनर्जी को बताती है कि यूनिवर्स का जो क्रिएशन हुआ है, यूनिवर्स जो क्रिएट हुआ है, उसके लिए कोई डिवाइन एनर्जी का प्रेजेंस नहीं था, ठीक है, मतलब उसका डिवाइन एनर्जी के प्रेजेंस को मना करती है। लेकिन ये जो आती है हमारी, ये बोलती है कि जो क्रिएशन के लिए मतलब एलिमेंट ऑफ नेचर या कोई पुरुष आवश्यक है, ठीक है, कोई ना कोई एनर्जी की रिक्वायरमेंट है क्रिएशन के लिए, तभी क्रिएशन हो सकता है। लेकिन दोनों जो शाखाएं आती हैं, ओल्ड है न्यू, दोनों का जो कंसेप्ट रहता है वो हमारे किस में आता है, दोनों कंसेप्ट रहता है नॉलेज, ज्ञान। ज्ञान के ऊपर दोनों बल देती हैं दोनों शाखाएं हमारी, ओल्ड है या फिर हमारी जो है नई न्यू शाखा आती है हमारी, दोनों के ऊपर हम बात की। अब हम देखेंगे अगला, अगला हमारा आता है इस चीज़ का जो दर्शन शास्त्र है, जो सांख्य दर्शन शास्त्र है, इसका जो भगवत गीता, इसके महाभारत के शांति पर्व में भी इसका उल्लेख हुआ है, इसका शांति पर्व में भी उल्लेख होता है महाभारत के। इसमें हम देखेंगे जो हमारे पास जो आती है <clears throat> यहाँ पर दो हमारे तत्व दिखाई देंगे, द्वैतवाद बोला गया है इसको। तो दो तत्व कौन से हैं, प्रकृति एंड पुरुष। तो प्रकृति और पुरुष के जो पास आने से ये जो जो इवॉल्व होता है, ठीक है, that is the सृष्टि। तो उसको बताया गया है कि कैसे वो चीज़ चलती है। तो उसमें हम देखेंगे, उसमें बताया गया है महत या बुद्धि। हमारी सबसे पहली जो क्रिएशन है that is महत। अब महत जो होगी हमारी, हम इसमें यहाँ पे ले ले रहे हैं महत, या इसी को बोला गया है बुद्धि। बुद्धि। अब महत जो होगी वो हमारी दो पार्ट में डिवाइड होगी। पहला पार्ट आएगा हमारा तमस और दूसरा पार्ट आएगा हमारा that is अहंकार। अहंकार ये नहीं कि अहंकार कुछ गलत वाला अहंकार है, वो अहंकार नहीं। अहंकार मतलब अपने होने का एहसास, that is called अहंकार, ठीक है। अब अहंकार भी हमारा एक तरफ जाएगा, अहंकार के अंदर जो आएंगे हमारे <clears throat> ये हमारे अहंकार जो डिवाइड होगा वो पांच tanmantras में डिवाइड होगा। इससे हम पांच tanmantras निकलेंगे, पांच tanmantras, और इन पांच तन्मंत्रास से जो निकलेंगे वो पांच mahabhuta निकलेंगे, पांच mahabhuta. हम इनकी बात करेंगे क्या है ये पांच mahabhuta. अब एक अहंकार हो गया, अहंकार का एक दूसरा रूप दिखाई देगा जिसे हम बोलेंगे सात्विक अहंकार, जिसमें प्रकृति के गुण के बारे में बात की थी, सात्विक जो गुण है उसके थ्रू जो अहंकार आया, उसका जो अहंकार जो उसका रूप है, तो सात्विक अहंकार। सात्विक अहंकार से हमारे ग्यारह एलिमेंट दिखाई देंगे, जिसमें ग्यारह एलिमेंट हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां आती हैं।
पांच ज्ञानेंद्रियां ये हो गई, और इसके अलावा हमारे आते हैं पांच कर्मेंद्रियां आती हैं, पांच कर्मेंद्रियां आती हैं, ठीक है, प्लस पांच ये हो गए, पांच ये हो गए, प्लस हमारा एक आता है मन। ये हमारे इसमें टोटल ग्यारह एलिमेंट आते हैं जो हमारा सात्विक अहंकार है, और दस एलिमेंट आते हैं अहंकार के अंदर। तो यहाँ पर जो टोटल एलिमेंट दिखाए गए हैं वो ट्वेंटी फाइव एलिमेंट दिखाए गए हैं, ठीक है। जैसे ट्वेंटी फाइव एलिमेंट की बात करूँ तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो मनस है यही तपस है, <clears throat> वो मनस, हाँ मन। तो यहाँ पर जो महत पहला हो गया, महत, अहंकार, मनस, ठीक है, ये हमारे तीन हो गए। इसके अलावा जो फाइव सेंसन सेंसन ऑर्गन दिखाए गए हैं, जननेंद्रियां जिसको बोला है, nose, ear, eye, skin, tongue. पांच ऑर्गन ऑफ एक्शन दिखाए गए हैं इस थ्योरी के अकॉर्डिंग कि यहाँ पर जो हमारे पांच एक्शन जिनके थ्रू हम कर्म करते हैं, जिनके थ्रू कुछ आउटपुट होता है, जो हम कुछ करते हैं, that is action. तो माउथ जिससे हम बोलते हैं, हैंड हो गया, फीट हो गया, एनएस हो गई, सेक्स ऑर्गन हो गए। अब ये पांच सटल हमारे tanmantras आते हैं जिसमें शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध ये निकलती हैं, और हमारे पांच mahabhuta होते हैं, पांच फिजिकल एलिमेंट आते हैं। जैसे हम देखेंगे तो सबसे पहले हमारे पास का ether, air, fire, water, earth. अब इसमें जो हमारे mahabhuta आते हैं, इन mahabhuta हमारे कैसे निकले, जैसे ईथर है, ईथर हम देखेंगे शब्द, यहाँ से ईथर निकलता है। ईयर का शब्द प्लस स्पर्श, शब्द प्लस स्पर्श, यहाँ से हमारा ईयर निकलती है। अगला हम देखेंगे फायर, तो फायर शब्द स्पर्श प्लस रूप, तीनों से हमारी फायर। और शब्द स्पर्श रूप एंड रस, इन चार को मिला के वाटर, और इन पांचों को मिला के जो चीज बनती है that is earth. इस टाइप से इसमें निकलती है। तो यहाँ पर जो टोटल 25 एलिमेंट लिए गए हैं और 26वें एलिमेंट को माना गया है कि 26 जो एलिमेंट है, 26 एलिमेंट कॉल्ड ईश्वर, ये जो हमारी सांख्य स्कूल बोलता है। तो यहाँ पे हम दो टाइप का लिबरेशन देखेंगे सांख्य के अकॉर्डिंग। एक तो है जीवन मुक्ति, एक विदेह मुक्ति। जीवन मुक्ति हमारी होती है जैसे कि हमें लाइफ के बाद डेथ होने की बात करते हैं, या फिर जो अर्थ पे जो फिजिकल बॉडी की बात करते हैं यहाँ पर। और विदेह मुक्ति होती है जो केवल्य, केवल्य ज्ञान जो बुद्ध वगैरह के रिलेटेड है, तो अटेंड ओनली आफ्टर डेथ, हमारे केवल डेथ के बाद में ही जिसे मोक्ष बोला गया उसको हम अटेंड कर सकते हैं। ये हमारा है सांख्य स्कूल। नेक्स्ट हम देखते हैं Yoga स्कूल। इसके फाउंडर बताए जाते हैं पतंजलि, इसके फाउंडर है जिन्होंने योग शास्त्र, योग सूत्र, ठीक है, जिन्होंने लिखा हुआ है। तो यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर दिखाया जाता है union of two major entity के बीच में यूनियन दिखाया गया, योग मतलब जोड़ना, ठीक है। जोड़ना किसका है? अब ह्यूमन बीइंग क्या कंबाइन करेगा? कंबाइन करेगा मेडिटेशन और फिजिकल एप्लीकेशन। मेडिटेशन, ठीक है, और फिजिकल एप्लीकेशन। अब मेडिटेशन के लिए क्या रिक्वायर्ड होगा? जैसे ओम टाइप, ठीक है, और फिजिकल के लिए आसन। तो यहाँ पर जो निकल के आएगा आसन।
और यहाँ पर मैं जो होगी योग टेक्निक का हम यूज करेंगे। इसके लिए सिंबल दिया गया है ओम का, ठीक है। यहाँ पर बोला जाता है गॉड is known as Ishwar, God को ईश्वर कहा गया है, गॉड को बताया गया है creator of universe Yoga school के अंदर। तो ये क्या है, ये it is beyond time and space, जो टाइम एंड स्पेस है उससे बियॉन्ड है, इटरनल है, ठीक है। अब फ्री फ्रॉम लिबरेशन, लिबरेशन से कंप्लीटली फ्री। अब श्रीमद् भगवद गीता बोलती है कि yoga and Samkhya are the practical and theoretical side of same ideology. तो एक ही आइडियोलॉजी के क्या है, योग और सांख्य जो है, योग हमारा प्रैक्टिकल है और सांख्य हमारा थ्योरेटिकल साइड है। इस चीज़ में भगवद गीता के अंदर इस चीज़ को बोला गया है। अगला हम देखते हैं जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है that is called आसन, ठीक है। और जो ब्रेथिंग एक्सरसाइज जो उसे हम बोलते हैं प्राणायाम, तो हमारी दो पार्ट में डिवाइड होती है। अगला आता है इसमें जो कंट्रोल करेंगे तो इसे इसको यम, इसमें प्रैक्टिसिंग सेल्फ कंट्रोल मतलब खुद को कंट्रोल करना। अगला जो होता है नियम, ऑब्जर्वेशन ऑफ रूल गवर्निंग, मतलब खुद की लाइफ को, एक लाइफ को कंट्रोल करना, that is नियम। प्रत्याहार, चूसिंग ऑन ऑब्जेक्ट, किसी ऑब्जेक्ट को चूज करना। धरना, फिक्सिंग एंड माइंड, मतलब माइंड को एक ऑब्जेक्ट के तरफ चूज कराना या अटैक कराना। ध्यान, कंसंट्रेशन इसमें आता है, ठीक है। समाधि, समाधि होती है माइंड और ऑब्जेक्ट की मर्जिंग, कि हमारा दिमाग और जिस तत्व को हमने देखा है उनकी मर्जिंग को बोला जाता है, ठीक है। यहाँ पर समाधि का भी दो टाइप दिए गए हैं, हमारी एक समाधि आती है, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं संप्रज्ञात, और इसको बोला है असंप्रज्ञात। यह दो टाइप की हमारी समाधि यहाँ पर दे रखी है। अगला हमारे स्कूल आता है Nyaya स्कूल। Nyaya स्कूल है अक्षपाद गौतम, जो गौतम थे, ऋषि गौतम, गौतम बुद्ध वाले नहीं, दूसरे ऋषि हैं गौतम। तो इन्होंने ये बोले जाते हैं न्याय सूत्र के जो ऑथर हैं ये, तो न्याय सूत्र के फाउंडिंग इन्होंने किया है। यहाँ पर बात होती है लॉजिकल थिंकिंग की, टू अचीव द साल्वेशन, मोक्ष को प्राप्त करने के लिए, जो मोक्ष प्राप्त करेगा पर्सन तो उसके लिए लॉजिकल थिंकिंग की रिक्वायरमेंट है। तो न्याय फिलोसफी बोली जाती है तर्कशास्त्र के ऊपर, मतलब ये बोली जाती है कि एज ए तर्कशास्त्र, मतलब तर्कों के ऊपर, साइंस ऑफ रीजनिंग, ठीक है। अगला आता है हमारा परमना शास्त्र, इसमें हमारे लॉजिकल इंटेलिजेंस की बात होती है। अगले होते हैं हेतु विद्या। हेतु विद्या मतलब कॉज, कारण, कि किसी चीज का क्या रीजन हो जा हो सकता है। या अगली आती है वाद विद्या, मतलब डिबेट, वाद करना, डिबेट। अगली आती है हमारी अन्वीक्षिकी, इसमें आती है क्रिटिकल स्टडी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लाइफ, डेथ और साल्वेशन क्या बताया जाता है, मिस्ट्री, कि मतलब कैसे है इनमें। अब उसमें हम थिंकिंग लगानी पड़ेगी, सोचना पड़ेगा कि जीवन क्या है, मृत्यु क्या है, मोक्ष क्या है, तो उसमें यूज करते हैं हम लॉजिकल और एनालिटिकल थिंकिंग। अब इसको टूल अलग अलग टाइप के, जैसे इन्फ्रेंसिंग, हियरिंग, एनालॉजी वगैरह का यूज करते हैं हम किसी चीज़ को रिजल्ट पे पहुंचने के लिए। यहाँ पर देखते हैं हम, यहाँ पर जो बात हुई है सिस्टमेटिक रीजनिंग एंड थिंकिंग की बात हुई है, इसमें बोला गया है गॉड ना ही God not only create universe but sustain and destroy it. God ने ही केवल यूनिवर्स का क्रिएशन किया है बल्कि सस्टेन भी यही करता है, डिस्ट्रॉय भी यही करता है। और यही जो कंसेप्ट निकालता है वो त्रिदेव का कंसेप्ट निकालता है, मतलब ब्रह्मा क्रिएश क्रिएटर, पालनहारा और जो डिस्ट्रक्शन, ये जो कंसेप्ट हमारा आता है। यहाँ पर चार फंडामेंटल सोर्स ऑफ नॉलेज के दे रखे हैं हमारे। प्रत्यक्ष है मतलब परसेप्शन, अगला अनुमान, अगला उपमान मतलब कंपेयर करना, शब्द, वर्चुअल टेस्टिमोनी। तो Nyaya फिलोसफी जो हमारी कहती है वो बोलती है कि effect is not same as the cause. Effect वो नहीं है, इफेक्ट उसकी तरह नहीं होगा जो कॉज है, जो हमने कारण हो सकता है वो इफेक्ट अलग अलग चीज़ दिखाई गई यहाँ पर। इफेक्ट बोला गया, effect is the new creation और new bringing of its existence, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया है कि ये does not exist in the material cause prior its production, ठीक है। मटेरियल कॉज से थोड़ी सी हटके आती है Nyaya, Nyaya जो हमारे स्कूल आता है। अगला हम देखेंगे, ये बात करता है सेल्फ लिबरेशन की, सेल्फ एंड लिबरेशन की। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुद के एग्जिस्टेंस के लिए, self existence in in universe, तो ये जो बात करता है वो लॉ लॉ ऑफ कर्म की बात करता है, ठीक है। लॉ ऑफ कर्म के ऊपर ही सारी चीज़ चलती हैं और गॉड का जो क्रिएशन हुआ है, गॉड ने क्रिएट किया है, लेकिन सारी चीज़ चलेगी कर्म के अकॉर्डिंग, ठीक है। और suffering and pains are the obvious phenomena. अब इससे अगर बाहर निकलना है तो हमें साल्वेशन की तरफ जाना पड़ेगा, ठीक है। बोला गया है कि all sort of the suffering the self seek liberation, ठीक है। और लिबरेशन कैसे अचीव होगा, उसके लिए हमें कर्म करने पड़ेंगे, लॉ ऑफ कर्म को देखना पड़ेगा। और गॉड को बोला गया है यहाँ पर क्रिएटर, सस्टेनर, डिस्ट्रॉयर, ठीक है। मतलब तीनों काम जो है गॉड के उसमें दिए गए हैं। अब वो अर्थ को रेगुलेट करता है, सोलर सिस्टम, मूवमेंट, वो प्लांट सब कुछ रेगुलेट करता है, इसको बोला गया है। और यहाँ पर जो फोर एटर्नल एटम बताए गए हैं, that is space, time, mind and soul as its material cause. जो चार बताए गए हैं यहाँ पर eternal space, space, time, mind, soul, मतलब बाकी चीज़ों को यहाँ पर नहीं लिया है Nyaya स्कूल के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं हम Vaisheshika स्कूल। Vaisheshika शब्द से निकला है विशेष से, ठीक है। ये बिलीव करता है फिजिकलिटी ऑफ यूनिवर्स, मतलब realistic and objective philosophy govern the universe. तो बोलता है कोई ना कोई रियलिस्टिक और ऑब्जेक्टिव फिलोसफी है इस यूनिवर्स को, ब्रह्मांड को गवर्न करती है, चलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सिद्धांत आता है महर्षि कणाद का सिद्धांत है, जिन्होंने परमाणु का सिद्धांत दिया था। तो सेकंड बीसी के आसपास इनका आया था, इन्होंने ही एटॉमिक थ्योरी को डेवलप किया था। तो यहाँ पर बोला जाता है phenomena of this universe by arguing atom, कोई एटम और मॉलिक्यूल्स कंबाइन होकर एक मैटर बनाते हैं, ठीक है। अब जो बेस है वो एवरीथिंग जिसे हम फिजिकली टच करते हैं या देख पाते हैं, ठीक है, वो उसी का बेस है। मतलब एटम जो और मॉलिक्यूल से हमारा कोई मैटर बनता है और उसी चीज़ को हम टच कर सकते हैं और देख सकते हैं। यहाँ पर पांच फंडामेंटल एटॉमिक एलिमेंट बताए गए हैं जिनसे हमारा कोई भी एटम बनता है, जिसे बोला गया है द्रव्य। तो पांच द्रव्य जो बताए गए हैं हमारे, सबसे पहले आती है फायर, अगली air, water, earth and ether. Ether मतलब स्काई, आकाश बोला गया है इसको।
आकाश, ठीक है। ये हमारे पांच एलिमेंट बोले गए हैं। इसके अलावा इन्होंने बोला गया है ईच एलिमेंट है स्पेशल करेक्टर, जिसे विशेषता बोली गई है, उसी विशेषता के नाम पे इसको इसको बोला गया है विशेषता के स्कूल। और इसके अलावा जो हमारे पांच फिजिकल एलिमेंट हो गए, पांच फंडामेंटल एटॉमिक एलिमेंट हो गए, इसके अलावा नॉन एटॉमिक एलिमेंट भी बताए गए हैं। मतलब एटॉमिक नहीं, हम उसे टच नहीं कर सकते, हम उसे देख नहीं सकते, जैसे time, space, soul and mind, ठीक है। तो चार चीज़ हमारी बताई गई हैं, time, space, soul and mind, ठीक है। तो रियलिटी, जो रियलिटी क्या है, रियलिटी है जो मैनी कैटेगरी, अलग अलग रियलिटी की कैटेगरी दिखाई गई, जैसे action, attribute, genes, inherence, substance वगैरह, ये सब क्या है, इसकी रियलिटी आती हैं। तो ये स्कूल जो है सांख्य युग के बाद में आया है, लेकिन जैनिज्म और बुद्धिज्म की थ्योरी के आसपास ये बिलोंग करता है बेसिक के स्कूल। तो यहाँ पर जो है बिलीव इन गॉड बताया गया है कि गॉड में बिलीव करता है ये स्कूल। और यहाँ पर बोला गया है ये जो फिलॉसफी बोलती है कि गॉड क्या काम करता है, तो उसका काम दिया है गाइडिंग प्रिंसिपल, एक प्रिंसिपल को गाइड करने वाला, और लॉ ऑफ कर्म जो है वो यूनिवर्स को गाइड करते हैं, मतलब वो अपने प्रिंसिपल सिद्धांतों से गाइड हो गाइड किए जाते हैं, ठीक है। और वही चीज़ें हमारी लॉ और कर्म जो यूनिवर्स को गाइड करती है। तो गॉड डिसाइड करता है मेरिट एंड डिमेरिट, हमारे जो भी एक्शन करते हैं हम, जो भी हम अटेम्प्ट करते हैं, एक्शन करते हैं, ठीक है, उसका क्या है, गॉड उसको रिले क्या होता है, डिसाइड करता है कि हमारा वो चीज़ सही है या गलत है। सही होगी तो हेवन मिलेगा, अदरवाइज हेल के अकॉर्डिंग मिलती है। तो ये बिलीव करता है बिलीव इन साल्वेशन, मतलब मोक्ष में। मोक्ष ये हमारा आता है cyclic process of creation and destruction of universe. कुछ ना कुछ गुण हैं, कुछ ना कुछ एट्रीब्यूट हैं, इस चीज़ को बोला गया है। दूसरा आता है, दूसरा शंकराचार्य बोलते हैं कि नॉलेज और ज्ञान to be a main meaning of the attaining salvation. तो नॉलेज या ज्ञान के पास से ही हम क्या कर सकते हैं, ज्ञान उसे साल्वेशन मतलब मोक्ष को पा सकते हैं। अब रामानुजम बोलते हैं कि उसे पाने का तरीका है the loving the faith and practising devotion, ठीक है, वो हमें उस पर लेकर जाएगा, मोक्ष के ऊपर लेकर जाएगा। तो इसमें देखते हैं यहाँ पर जो वेदांत थ्योरी है, वेदांत थ्योरी में लगती है और जो थ्योरी ऑफ कर्मा की बात करती है, जो कर्म की थ्योरी के ऊपर बात करती है, ये बिलीव करते हैं पुनर्जन्म और रिबर्थ के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर बोला गया it is the collection of the moral aspect aim to guide the individual in attend a state of the spiritual divinity divinity divinity. The basic feature इसके जो आते हैं वो है ईगो, ट्रूथ, ठीक है, मतलब ईगो से हमें दूर रखना है, ट्रूथ मतलब सत्य के मार्ग पे चलना है, अनसेल्फनेसनेस मतलब किसी का सेल्फनेस नहीं होना है, और अपना परसेप्शन ठीक रखना है। तो जो अद्वैतवाद का सिद्धांत आता है वो हमें क्या दिखाता है, वो कहता है इंडिविजुअल सेल्फ क्या है, आत्मा, ठीक है, और दूसरी तरफ क्या है हमारी तरफ परमात्मा, जिसे कॉस्मिक सेल्फ बोला गया। एक तो हम खुद हैं शुभ अहम, ठीक है। और अहम है, यहाँ पर जो बात हुई है वो हुई है अहम की, ठीक है, और यहाँ पर जो बात हुई है वो ब्रह्म की बात हुई है। तो अहम और ब्रह्म मतलब आत्मा और परमात्मा are the one and the same, एक हैं, ठीक है। अब कैसे उस चीज को, तो क्या करेंगे, individual self is describe in the reflection of the supreme self, मतलब ब्रह्म का ही एक पार्ट है अहम, ठीक है। जैसे हम बात करें कि सूरज की रोशनी पड़ती है कहीं पानी में तो अलग-अलग टाइप की किरणें निकलती हैं, ठीक है, मतलब अलग-अलग से बिंदु दिखाई, तो उस टाइप से माना गया है कि जो सुप्रीम सेल्फ है, जो ब्रह्म है, ठीक है भाई, उसी से क्या है ये अलग-अलग टाइप से हमें ये सेल्फ दिखाई देता है, अहम दिखाई देता है। ये Vedanta School के द्वारा बोला गया है। ये था हमारा साद दर्शन। Thank you, thank you everyone.